नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ आलू के चिप्स की सब्ज़ी। आपने आलू को तो कई तरह से खाया होगा, पर आज इसकी चिप्स की सब्ज़ी बनाएंगे। उसके लिए आपको एक मिक्सर जार ले लेना है। इसके अंदर दो इस तरह से टुकड़ों में कटे हुए प्याज, दो टमाटर, दो हरी मिर्ची, आधा इंच अदरक के टुकड़े को इस तरह से डाल देना है और छः से सात लहसुन की कलियाँ ढककर इसे पीस लेना है। अब प्रेशर कुकर के अंदर डाल देना है दो से तीन चम्मच जितना तेल। जैसे ही गर्म हो जाए एक चौथाई चम्मच जितना जीरा और जो हमने ये प्याज, टमाटर, हरी मिर्ची, लहसुन, अदरक को पीस के रखा था वो डाल देना है और इसे एक से दो मिनट तक भून लेना है। उसके बाद यहाँ पर ना मैंने एक कप जितनी गाजर ले ली है और इसे छील कर काट लिया, ये डाल देंगे। आधा कप जितने मटर, लाल मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, आधी चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और सारे मसालों को मिलाते हुए अच्छे से इसे हम एक से दो मिनट तक पकाएंगे। मसाले और नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। दो मिनट पकाने के बाद यहाँ पर मैंने आलू के चिप्स ले लिए हैं, वो डाल देने हैं और इसे फिर से अच्छे से मिक्स करना है ताकि सारे मसाले चिप्स के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाए। उसके बाद मैं इसके अंदर थोड़ा सा ही पानी डाल रही हूँ। अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी पसंद है तो आप एक्स्ट्रा पानी डाल सकते हैं। मैंने एक कप जितना ही डाला है। अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है और कुकर का ढक्कन देते हुए इसे हमें दो से तीन सीटी आने तक पका लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो से तीन सीटी आ गई है, पूरा प्रेशर ख़त्म हो गया है। तो अब हम ढक्कन को इस तरह से खोल लेंगे और आप देखें कि सब्ज़ी कितनी बढ़िया बनी है, बहुत काफ़ी बढ़िया खुशबू आ रही है। तो बस अब थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे, ये ऑप्शनल है, और थोड़े से धनिया के पत्ते और एक चम्मच जितनी कसूरी मेथी को इस तरह से मसल कर डाल देंगे। और लीजिए ये सब्ज़ी तैयार है। ये राइस रोटी दोनों के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है और ये कुछ अलग ही स्वाद आता है। आपको लगेगा नहीं कि आप आलू की सब्ज़ी खा रहे हैं। ये आलू के चिप्स की सब्ज़ी कुछ अलग स्वाद वाली है। ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स बताइए आपको मेरी recipe कैसी लगी है। अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.